हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपके अपने channel magnet brains Hindi medium में, जहां पर मिलता है आपको complete school education free of cost. तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे physics सब्जेक्ट के साथ, और इन दिनों हम डिस्कस कर रहे हैं हमारे चैप्टर thoso ke yantrik gun की। मतलब जो सॉलिड्स होते हैं, जो ठोस होते हैं, उनके ऊपर अगर मैंने कोई बल लगा दिया तो बल लगाने के बाद उसके अंतरा आणविक जो बल होते हैं वहां पर वो किस तरीके से महसूस करते हैं। या फिर मैं कुछ यूं कहूं कि मैंने अगर कोई फोर्स लगाया तो वो लगाए गए बल का वो ठोस मुझे विरोध करता है। ये विरोध करने का कारण क्या है और ये विरोध कब तक करेगा? क्या ऐसा भी कोई लिमिट आएगा जब मैं और ज्यादा बल लगा दूं तो वो विरोध करना बंद कर दे, यानी वो परमानेंटली डिफॉर्म हो जाए? तो यानी हम यहां पर डिस्कस करने जा रहे हैं एक ग्राफ की, जिसको हम कहते हैं प्रतिबल vikriti graph, stress strain curve. Stress strain curve अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, और ये पूरे चैप्टर को कवर करता है ये टॉपिक। ये एक ऐसा ग्राफ है जो सिर्फ अभी नहीं, ये अब से चल करके आगे आने वाले सभी एग्जामिनेशन में, साथ ही साथ आगे आने वाले जितने भी यांत्रिक गुणधर्म होंगे उन सभी फिजिकल प्रॉपर्टीज के साथ में ये चलने वाला है। यानी ये एक कह सकते हैं, ये एक ऐसा ग्राफ है जो आपके दिमाग में बिल्कुल फिट हो जाना चाहिए, आपके ब्रेन में होना चाहिए भाई, क्योंकि इसके अकॉर्डिंगली बहुत सारे रामायण, बहुत सारी पिक्चरें चलने वाली हैं भैया हमारे आसपास। तो चलिए इस सेशन की शुरू करते हैं, क्योंकि ये सेशन इक्वली इंपॉर्टेंट हमारे बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से भी एंड हमारे कॉम्पिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी। मतलब आप जेई एस्पिरेंट हो, नीट एस्पिरेंट हो, या फिर आप सीयूईटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये सेगमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस पे क्वेश्चन पक्का है, कॉम्पिटेटिव में पक्का है, एंड हमारे खुद के कंसेप्ट बिल्डअप के लिए भी ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Let's begin this topic and सबसे पहले हम देखते हैं इस ग्राफ को ही, इसके बाद हम बाकी की चीजों की चर्चा करेंगे। तो अगर मैं इस ग्राफ को आपको दिखाऊं तो मैं आता हूं जरा एक और ग्राफ की तरफ से, है ना, पहले इसको थोड़ा सा देख करके आते हैं, ठीक है। अलग-अलग जगहों पे आपको अलग-अलग तरीके के ग्राफ दिखते हैं, इसलिए आपको ग्राफ देख करके घबराना नहीं है। ग्राफ एक जैसी ही है, एक तरफ आपका स्ट्रेस और दूसरी तरफ आपके स्ट्रेन, मतलब ये प्रतिबल और इधर विकृति। तो प्रतिबल और विकृति के बीच में हुक ने हमारे पास में एक नियम दिया था, उसके अकॉर्डिंगली ही ये पूरी बातें हो रही है। क्या कहा था हुक ने, जरा देखते हैं, फिर इसके बाद हम दोनों ही ग्राफों को देखेंगे अलग-अलग तरीके से। तो भैया ये पूरा चैप्टर बिना हुक के नियम के कुछ होने वाला नहीं है, यानी इस चैप्टर को जितनी बार आपको पढ़ना होगा हुक का नियम आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। हुक ने साफ सुथरा कहा कि भैया अगर आपने किसी, किसी ठोस के ऊपर लगा रहे हैं आप कोई प्रतिबल, आप किसी ठोस के ऊपर लगा रहे हैं बल, तो ठोस के ऊपर आप बल लगा करके उस ठोस के अंदर विकृति उत्पन्न करने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब अगर मैंने कहा कि भैया ये एक लेंथ है, है ना, ये क्या है, एक हमारे पास में ऐसा कंसिडरेबल सी, अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि ये मेरे पास में एक ऐसी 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 एक सिर्फ लेंथ है, तो आप कहेंगे अच्छा लेंथ है आपके पास, तो लो भैया मैंने इसके ऊपर लगाया, इसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे, इसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे मैंने कहा लो ये लगाया मैंने mg फोर्स, और इसके लेंथ को अब मैं उठा करके बढ़ा दे रहा हूं इतना, ये इतना सा क्या हो गया, तो मैं कहूंगा भैया ये इतनी सी लेंथ मैंने इसकी इंक्रीज कर दी, जो इनिशियली ये इसकी लेंथ यहां से यहां तक की मेरे पास में एल थी, उसको मैंने यहां से यहां तक में बढ़ा करके डेल एल और बड़ा कर दिया। ये एल कह लेते हैं, इसको डेल एल कह लेते हैं, या फिर इसको स्मॉल एल से भी समटाइम्स लिखते हैं, ठीक है ना। तो ये लेंथ को हमने बढ़ा दी, मतलब इसमें मैंने विकृति उत्पन्न कर दी। तो ये कितने लंबाई, ये लंबाई में जो आपको वृद्धि दिख रही है कितनी लंबाई में वृद्धि हो, तो आपको अगर मैंने इस फोर्स को और बढ़ा दिया, अगर ये mg को और खींच करके, मतलब mg और बढ़ा दिया, देखिए जी तो चेंज होने वाला नहीं है, इस m को अगर और बढ़ाया, मतलब यहां पर मैं कहता हूं कि ये, ये इसको प्रतिबल लिख देता हूं सीधे सीधे, ये हमारा प्रतिबल है, ये हमारा फोर्स अपॉन एरिया है। अगर मैंने यहां पर फोर्स को और बढ़ाया और बढ़ाया तो फिर क्या होगा, ये लेंथ में और बढ़ोतरी हो जाएगी। आप कहोगे और बढ़ाओ तो मैं कहूंगा लेंथ में और बढ़ोतरी हो जाएगी। जब तक आप इसके अंदर में चेंजेस, जब तक आप इसमें प्रतिबल का मान बढ़ाते जाएंगे, इसके लेंथ में बढ़ोतरी होती जाएगी। लेकिन ये सब कुछ कहां होना चाहिए, तो ये सब कुछ होना चाहिए प्रत्यास्थता सीमा के अंदर। मतलब हर एक ठोस के पास एक गुण है कि अगर आपने उसके ऊपर कोई विकृत बल लगाया तो वो विरूपक बल लगाया तो वो अपने आप को क्या कर लेते हैं, विकृत कर लेते हैं, मतलब उसमें चेंज आ जाता है, उसमें बदलाव आ जाता है उसके शेप में। अब उसके लेंथ में चेंज आए, उसके वॉल्यूम में चेंज आए, ठीक है। अगर उसके लेंथ या फिर वॉल्यूम में कोई भी चेंज आता है, या तो वो कंप्रेस हो गई या वो इलोंगेट हो गई, दोनों चीजें हो सकती है। आप खींच करके लंबा भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन ये सारे कार्यक्रम प्रत्यास्था सीमा के अंदर होने चाहिए। मतलब एक लिमिट है जहां तक ये आप काम करेंगे तो ये क्या करेगा, आपने जैसे ही अपना एक्सेसिव फोर्स हटाया ये वापस से अपनी ओरिजिनल स्थिति में, ये जैसे ही आपने फोर्स हटाया ये वापस से अपनी ओरिजिनल स्थिति में। लेकिन, लेकिन अगर, अगर, अगर यहां पर ये ऐसा नहीं हो रहा है, मतलब आपने जो फोर्स हटाया अब वो वापस अपने आप को रीगेन नहीं कर रहा है, तब तो गेम बिगड़ गया भैया, गेम पूरा खराब हो गया। तो एक चीज समझ में आ रही, प्रत्यास्था सीमा के अंदर हुक ने कहा था कि भैया जो होता है आपके द्वारा लगाया गया जो प्रतिबल है ये समानुपाती होता है विकृति के। भैया मैं क्या कहता हूं, मैंने जितना ज्यादा इसके ऊपर बल का मान बढ़ाते गया उतनी ज्यादा इसमें विकृति देखने को मिल रही है, उतना ज्यादा इसके शेप में चेंज मेरे को देखने को मिल रहा है। ये सिर्फ लेंथ में नहीं, ये हमारे वॉल्यूम में भी होगा। अगर मान लीजिए ये एक ऐसा कोई गोलियां बॉल टाइप ही मान लीजिए, इसके ऊपर चारों तरफ से इक्वल अमाउंट ऑफ फोर्स लगा है, इधर से भी लगा है, इधर से भी लगा है, ये सभी जगह से है ना, तो ये, ये क्या हो गया, इसका वॉल्यूम घट करके इतना छोटा हो गया।
जब ये एक्सेसिव फोर्स, ये बाहर वाले पूरे फोर्स को मैं हटा दूंगा तो फिर क्या होगा, तो ये वापस से अपने साइज को रीगेन कर लेगा। फिर से मैं अगर इसमें फोर्स लगा देता हूं तो ये वापस से क्या होने वाला है, ये छोटा हो जाएगा, संकुचित हो जा रहा है। तो पॉइंट ये है कि आप जितना बाहर से ज्यादा बल लगाएंगे उतना ज्यादा संकुचित होगा। अगर मैंने बल के मान को और बढ़ा दिया तो ये और छोटा संकुचित हो गया, मतलब और छोटा हो गया। यानी आपके द्वारा लगाया गया प्रतिबल हमेशा विकृति के समानुपाती होता है। ठीक है, कब तक भाई? जब तक ये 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 जो रिलेशन है, ये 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 रिलेशन जब तक फुलफिल होगी तब तक हम कहते हैं कि ये सब कुछ कहां चल रहा है, प्रत्यास्थता सीमा के अंदर चल रही है। ये सब कुछ प्रत्यास्था सीमा के अंदर, और प्रत्यास्था की सीमा क्या है? आपने इतना ज्यादा बल लगा दिया कि ये परमानेंटली यहां से ब्रेक हो गया, टूट गया, मतलब परमानेंट डिफॉर्म हो गया। अब टूटे नहीं भी तो मैं कहता हूं कि आपने इतना ज्यादा बल लगा दिया कि अब ये अपना एक्सेसिव फोर्स हटाओ तो वापस से अपने साइज को रीगेन ना करे। अब बोलो कि ऐसा कैसे होता है यार, क्या क्या उलझन भरी जिंदगी है। भैया कोई उलझन नहीं है, बड़ा ही सिंपल है। मैं कहता हूं आपने ये तो देखा है ना, ये थोड़ा सा समझने के लिए बड़ा ही आसान सा काम होता है। ये देखा है ना आपने, आपने ये स्प्रिंग देखा है ना। मैं कहता हूं इधर से ही फोर्स लगाओ, इधर से ही फोर्स लगाओ, आप एक थोड़ा सा फोर्स लगाते हो और फोर्स लगा करके इसको आप है ना एक्सटेंड कर पाते हो, तो आपने इसको ऐसा एक्सटेंड कर दिया, ये इतनी लंबी हो गई। अब तो आप कहते हो कि जैसे ही मैं अपना फोर्स जो इधर से खींचने के लिए जो फोर्स लगाता है, ये फोर्स हटाता हूं वापस अपनी जगह पे आ जाती है। जैसे ही मैं फोर्स लगाता हूं ये फिर से खिंच जाती है, फोर्स हटाया वापस अपनी जगह पे, फोर्स लगाया फिर से खिंच गई। तो भैया ये काम चल रहा है, आपने स्प्रिंग को खींचा छोड़ा वापस अपनी जगह पे, खींचा छोड़ा अपनी वापस जगह पे, लेकिन आपने उठा करके थोड़ा ज्यादा ही खींच दिया, इसको उठा करके, इसको उठा करके थोड़ा ज्यादा ही खींच दिया, लो अब आप छोड़ भी दोगे तो वापस नहीं आएगी। आपके पेन में जो स्प्रिंग होती है आप उससे भी खेल सकते हो अगर पेन खराब नहीं करना हो तो, है ना। क्या करना है भाई, आप उसको ऐसे कंप्रेस करो, छोड़ो, अपने आप अपनी जगह पे आ जाएगी। या फिर उसको ऐसे स्ट्रेच करो, आप जैसे ही छोड़ते हो अपना फोर्स हटाते हो वापस अपनी जगह पे आ जाती है। लेकिन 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 थोड़ी जोर से खींच दो, अब वापस नहीं आएगी। तो मतलब क्या हुआ, एक कंडीशन है प्रत्यास्था सीमा के अंदर आपने जब बल हटाया, आपने जब क्या किया, बल हटाया, तो ये वापस से पुनर्अवस्था में आ गई, ये पुनर्अवस्था में आ गई। जैसे ही बल हटाया, फोर्स हटाया, पुनरावस्था में आ गई, एक्चुअल पोजीशन में आ गई। अब ऐसे ही मैं कहता हूं कि भैया ये जब मैंने बल हटाया तो अपनी पुनर्अवस्था में आ रही है, मैंने थोड़ी सी ज्यादा फोर्स लगा दी, मतलब प्रत्यास्था सीमा से थोड़ा ज्यादा चला गया, प्रत्यास्था सीमा के बाद, तो प्रत्यास्था सीमा के बाद क्या हो गया, तो ये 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 परमानेंटली डिफॉर्म हो गया, परमानेंट चेंज हो गया, मतलब स्थायी रूप से स्थायी परिवर्तन हो गया। इसमें क्या मिल गया, स्थायी परिवर्तन मिल गया। अब कह रहे हैं अभी भी रुके नहीं, अभी इसके बाद भी अगर बल लगाते ही गया तो फिर इसके बाद वो क्या होगा, टूट जाएगा। आओ चलो जरा एक और इमेज के जरिए हम इसको समझ के आते हैं। मैं कहता हूं तीन चार कंडीशंस बनाते हैं। सबसे पहले काम तो ये है, ये रही मेरे पास में एक स्प्रिंग, देखिए एक ये रही मेरे पास में स्प्रिंग, ठीक है। इसको मैं क्या कर रहा हूं, मैं थोड़ा सा फोर्स लगा करके, इधर एक दृढ़ पिंड है, इससे ये बंधा हुआ है, इसको थोड़ा सा फोर्स लगा करके, आप बोलोगे ये ग्राफ पढ़ाने के पीछे पता नहीं क्या कराने लग गए, लो भैया ग्राफ ही डिस्कस करना चाह रहे हैं, है ना। लेकिन मैंने क्या किया है, थोड़ी सी डिस्कशन करनी जरूरी है इसकी, क्योंकि इसी के बेसिस पे मैं पूरा ग्राफ बनाने वाला हूं। ये मैं आपको अब एक्सप्लेन करना चाह रहा हूं। देखिए ये जो मेरी थी, इससे थोड़ा सा क्या हो गया भाई, थोड़ा सा फोर्स लगा करके मैंने इसको खींच दिया। अब इसको ध्यानपूर्वक समझेंगे क्या किया हुआ है मैंने। मैंने सिंपली इसमें काम किया कि ये इतना सा, इतनी सी लेंथ तो इसके पास पहले थी, स्प्रिंग जानबूझ करके बना रहा हूं सिर्फ समझने के लिए, नहीं तो सिंगल में रॉड बना सकता था, स्प्रिंग बना रहा हूं सिर्फ समझने के लिए, ठीक है। अभी क्या हुआ, थोड़ा सा टिपिकल होगा इसकी वजह से मामला, लेकिन समझ में जल्दी आएगा, है ना। अभी क्या हुआ, ये हमारे पास में एल लेंथ था, ये आपने खींच करके इसमें क्या किया, तो डेल एल लेंथ ये आपने इसमें उठा करके परिवर्तन कर दिया, ठीक है। किसके द्वारा, ये लगाए गए बल के द्वारा। ये ये जो बल लगा रहे हैं ये इसको कहते हैं विरूपक बल के द्वारा। अब मैं कहता हूं कि अगर आपने विरूपक बल को हटा दिया, क्या किया, इस विरूपक बल को हटा दिया, तो वापस अपनी पुनरावस्था में आ जाएगी। विरूपक बल हटाने पर पुनरावस्था में आ जाएगी। विरूपक बल हटाने पर पुनर्वस्था में आ जाएगी, ठीक है। अब ये जो मैंने विरूपक बल लगाया था, ये अल्टीमेटली किसकी वजह से चल रहा है, तो इसको मैं कहता हूं कि ये चलेगा मेरे स्ट्रेस की वजह से। ये हालांकि विरूपक बल का मतलब क्या होता है भैया, इसी को हम कहते हैं प्रतिबल। और ये प्रतिबल बटा में, प्रतिबल बटा में, प्रतिबल की अगर हम बात कर रहे हैं तो फोर्स अपॉन एरिया होता है। ये अल्टीमेटली क्या कहलाता है भैया, ये होता है हमारा स्ट्रेस, इसी को हम कहते हैं स्ट्रेस। और ये चेंज इन लेंथ जो है ये अल्टीमेटली स्ट्रेन है। तो मैं यहां पर कहता हूं कि भैया दो फॉर्मूले दिख रहे हैं, एक दिख रहा है मेरे पास में स्ट्रेस, स्ट्रेस मतलब प्रतिबल, प्रतिबल का मतलब क्या भैया, तो बल बटा में क्षेत्रफल, एफ अपॉन में ए। और दूसरी तरफ मेरे को दिख रही है स्ट्रेन। स्ट्रेन मतलब क्या भाई, तो विकृति। विकृति मतलब change in shape upon original shape, है ना, परिवर्तित आकृति अपॉन वास्तविक आकृति, ये होता है हमारा फॉर्मूला। अब भैया ये, ये स्ट्रेस को, स्ट्रेस को हम सिग्मा से और इसको हम एप्सिलॉन से डिनोट करते हैं। अब ये दो बातें और सीख लेते हैं। अब मैं कहना चाह रहा हूं कि आपने फोर्स हटाया, वापस से अपने को रीगेन कर ले रहा है, तो ये कहलाता है इसी, इसी चीज को, ये जो ऊपर ये पूरा एलिमेंट जो ये चला, इसको ही हम कहते हैं प्रत्यास्थता। ये पूरी कहानी जो चल रही है, इस पूरी कहानी को हमने क्या नाम दिया, इसी को हमने नाम दिया प्रत्यास्थता। ये है हमारी प्रत्यास्थता, यह है प्रत्यास्थता। अब अगली केस में मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि अभी आपने इसमें और बल लगाया, ये जो विरूपक बल लगाया है उसको और बढ़ाते हैं। तो मैं कहता हूं विरूपक बल के मान को बढ़ाने पर, विरूपक बल के मान को बढ़ाने पर, अगर मैंने इस विरूपक बल के मान को बढ़ा दिया, मतलब ये देखिए, ये जो मेरा स्प्रिंग पहले था, अगर मैंने इसको बढ़ा दिया है तो स्प्रिंग थोड़ी सी अभी खींची खींची सी हो जाएगी, ठीक है। ये स्प्रिंग कैसी हो गई, ये स्प्रिंग देखिए ये खींची खींची सी, और इसको कंपेयर करके देख लें तो देखिए इससे और विरूपक बल के मान को क्या कर दिया, बढ़ा दिया, ये इतना लंबा चला गया, मतलब विरूपक बल के मान को और बढ़ा दिया, तो और बढ़ा दिया तो अभी देखिए क्या होने लग गया, जब विरूपक बल के मान को और बढ़ा दिया तो ये और लंबा खिंच गया, मतलब लेंथ में अब बहुत सारा परिवर्तन आ गया। अगर इसके लेंथ में अभी भी कंपैरिजन को देखेंगे तो लेंथ में तो खूब सारा कंपैरिजन आ गया भैया, खूब सारा चेंजेस आ गया। यही ओरिजिनल लेंथ है इसकी ना, इसमें, इसमें ये जो परिवर्तन आया है ये डेल एल, ये तो खूब सारा परिवर्तन आ गया भाई। ये, ये, ये कैसा है भाई, तो ये अब क्या होने वाला है, ये अब आपने इतना ज्यादा लगा दिया कि यहां पर ये सब कुछ प्रत्यास्था सीमा के अंदर हो रहा था, ये अब प्रत्यास्था सीमा से बाहर चला गया। मतलब इस कंडीशन में आ गए हम कि इसको कह सकते हैं कि ये जो अगला पॉइंट हम लोग बना रहे हैं ये प्रत्यास्था सीमा के बाहर हो गया, यानी ये अगर हमने यहां से ये फोर्स को अगर हटा भी देंगे तो ये वापस से रीगेन नहीं करेगा। मतलब ये हो गया हमारा प्रत्यास्थता सीमा के बाहर। ये जो चल रहा था ये प्रत्यास्था सीमा के अंदर चल रहा था, ये प्रत्यास्थता सीमा के अंदर चल रहा था। अब प्रत्यास्था सीमा के अंदर जो चलेगा वो प्रत्यास्था का गुण दर्शाएगा, है ना, इलास्टिक प्रॉपर्टी। और अब ये क्या होगा कि अब अगर आपने यहां पर विरूपक बल को हटा भी देंगे तो ये वापस से अपने आप को रीगेन नहीं करने वाला। ठीक है, क्या करेगा भाई, ये विरूपक बल हटाने पर पुनर्वस्था में नहीं आएगा। यानी ये जो कंडीशन है ये कहलाती है हमारी प्लास्टिसिटी, है ना। ये जो कंडीशन है यही कंडीशन हमारी क्या कहलाती है, ये क्लास प्लास्टिक कंडीशन कहलाती है। ये इलास्टिक है, ये प्लास्टिक। मतलब यहां पे ये जो ये जो परिवर्तन हुआ है ये परिवर्तन कैसा है, ये परमानेंट है, मतलब स्थायी परिवर्तन है। ये जो आकृति में परिवर्तन देख रहे थे ये स्थायी है, ये कैसा अस्थायी परिवर्तन है। इसमें ये पुनरावस्था में आ जा रहा है, मतलब अस्थायी परिवर्तन है। ये जो डेल एल आपको यहां पर दिख रहा है, ये डेल एल अल्टीमेटली क्या है भैया, अस्थायी परिवर्तन है। आपने बल हटाया और ये वापस अपनी कंडीशन में आ जाएगा। और अगर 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 अभी भी नहीं माने, अभी भी नहीं मान रहे, अभी क्या कर रहा और बल का मान बढ़ा दिया, मतलब विरूपक बल का मान और बढ़ाने पर, इधर और एक ब्लॉक बना लेते हैं, विरूपक बल का मान और बढ़ाने पर क्या कर रहे भैया, मान ही नहीं रहे यार। तो कह रहे हैं कि विरूपक बल का मान, विरूपक बल का मान और बढ़ाने पर, तो भैया ये जो हमारे पास में बनी है, है ना, ये जो हमारे पास में बनी हुई है, ठीक ऐसी हो जाएगी। और इसको अगर मैं कंपैरिजन के लिए थोड़ा सा ले चलता हूं, है ना, इसको उठा करके एक बार कंपेयर करके ले आते हैं। ये देखिए, और बढ़ाते हैं, थोड़ा सा और बढ़ाते हैं, है ना, और बढ़ाते हैं, अभी छोटा रह गया। तो इसको और अगर मैंने बढ़ा दिया, ठीक है, इसको क्या किया, और बढ़ा देते हैं, ठीक है, तो अभी क्या हो जाएगा भाई, ये ये है ना प्लास्टिसिटी से भी और आगे चलेगा। ये परमानेंट डिफॉर्म तो हो ही चुका है, अब वापस अपने आप को रीगेन नहीं करना, अब स्प्रिंग नहीं बनेगी। मैंने बोला था थोड़ा सा खींचोगे वापस से आ जाएगी, थोड़ा ज्यादा खींच दोगे अब नहीं आएगी, और अभी नहीं मान रहे और खींच रहे और खींच रहे, तो ये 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 क्या होगा भाई, प्लास्टिक क्षेत्र के बाद विरूपक बल लगाने पर टूट जाता है। मतलब ये क्या हो गया, अभी अगर देखेंगे तो ये अब क्या हो जाएगा भाई, तो ये कहीं से टूट जाएगा, कहीं से भी टूटे ये ब्रेक हो जाएगा। यहां पे क्या मिलने वाला मेरे को, यहां पर मेरे को मिलने वाला ब्रेक, ये टूट गया। ये क्या हो रहा है भाई, अभी आपने है ना इतना ज्यादा बल लगा दिया कि वो सहन नहीं कर पाया और ये टूट गया। तो मैक्सिममली मेरे पास कितने कंडीशन आई, एक ऐसी आई कि आपने जैसे बल हटाया वापस रीगेन हुआ, दूसरे में रीगेन, दूसरे में रीगेन नहीं हो रहा, परमानेंट चेंज हो गया, और तीसरे में क्या हो रहा है भाई, तो तीसरे में ये हो रहा है कि ये टूट ही गया, खत्म ही हो गया। तो अब आते हैं हम जरा इस पे, अब आते हैं हम थोड़ा सा यहां पर। तो पहली कंडीशन जो हम लोगों ने ये बनाई थी जहां तक अपने आप को रीगेन कर रहा था उसको कहते हैं हम इलास्टिक रीजन। इसके बाद की ये जो रीजन है वो क्या कहलाती है, प्लास्टिक रीजन। और उसके बाद भैया वो फ्रैक्चर हो गया, वो टूट गया, ठीक है, वो क्या हो गया, टूट गया, अब नहीं वापस आना। तो यहां पे अब जरा फॉर्मूले के रूप में देखिए, थोड़ा सा फॉर्मूले के रूप में यहां पर समझा जाए तो फॉर्मूले के रूप में मेरे को समझ में आ रहा है कि पहले प्रतिबल समानुपाती है विकृति के, यानी यहां पर ये जो पहल, सॉरी, ये जो हमारा पहला वाला जो ये, ये केस है, इसमें मेरे को ये समझ में आता है कि प्रतिबल और विकृति एक दूसरे के समानुपाती होंगे। तो ये पहले रेंज में तो ये मालूम चला कि प्रतिबल समानुपाती होगा हमारे विकृति के, लेकिन दूसरे में ऐसा रूल फॉलो नहीं होगा। तो अगर मैं स्ट्रेस और स्ट्रेन कर्व डिजाइन करता हूं, बनाता हूं मैं, तो ये रहा मेरा स्ट्रेस और स्ट्रेन कर्व, ये हो गई हमारी वाई एक्सिस और इधर में हम रख लेते हैं हमारे लिए हमारी एक्स एक्सिस, ठीक है। और इसके बाद हम डिजाइन करना शुरू करते हैं। तो भैया सबसे पहला जो, पहली जो आ, आ, हमारी रेंज बनती है उसको हम कहते हैं क्या, इलास्टिक रेंज, मतलब प्रत्यास्थ। अगर प्रत्यास्थ है तो प्रत्यास्थ में तो हमें पता था कि यहां पर हुक का नियम वैलिड होता है, यानी स्ट्रेस जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हमारे स्ट्रेन के। मतलब यहां पर स्ट्रेस जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्ट्रेन के, यानी भैया सीधा लिखता हूं प्रतिबल जो होता है समानुपाती होता है विकृति के। और इसको हटाने पे एक ई कांस्टेंट जब आता है तो सीधा समझ में आ रही है ना इसका मतलब कि ये जो ग्राफ चलेगा, ये जो कर्व चलेगा, ये भैया बिल्कुल स्ट्रेट लाइन चलेगी सीधी।
क्यों सीधी चलेगी? क्योंकि यहां पर सिग्मा समानुपाती है किसके? सिग्मा समानुपाती है हमारे हमारे विकृति के। और एक और बात समझिए, प्रतिबल बटा में जैसे ही आप विकृति लिखते हैं, प्रतिबल बटा में विकृति, तो प्रतिबल बटा में विकृति एक ई कांस्टेंट को शो करता है। मतलब ये जो कर्व हमने बनाया इसमें कहीं पर भी, कहीं पर भी अगर यहां पर भी, अगर मैंने यहां पर भी अगर मैंने इसका स्लोप कंसीडर किया, ठीक है, कैसे कंसीडर करते हैं स्लोप? तो स्लोप निकालने के तरीके ये होते हैं कि भैया ये है हमारा क्या, विकृति, ये हमारी क्या है, विकृति एप्सिलॉन, और ये है हमारा क्या भाई, ये हमारा है प्रतिबल, मतलब ये है हमारा स्ट्रेस। तो स्ट्रेस और स्ट्रेन के बीच में जब मैंने एक स्ट्रेट लाइन, मतलब बिल्कुल स्ट्रेट लाइन बनेगी, यहां पर जो स्लोप होगी ना, जो इसकी ढाल होगी, ये ढाल निर्देशित करेगी किसको, ई को, जो ई दिख रहा है उसको। और ढाल कैसे निकालते हैं भाई? तो ढाल निकालने के लिए मैंने आपको सिखाया y axis upon x axis, मतलब प्रतिबल बटा विकृति। आप कहोगे नहीं, नहीं मान रहे, नहीं मान रहे, तो चलो आ जाओ फिर से डिराइव कर लेते, फिर से समझ लेते। तो भैया यहां पर मैं कहता हूं कि ये हो गया हमारा, इसको कह लीजिए ये E2, इसको मैं कह लेता हूं सिग्मा वन और इसको कह लेता हूं सिग्मा टू। अब ये आपको यहां पर थीटा निकालनी, तो थीटा क्या होगी भाई, अगर ये, ये एक ट्रायंगल है ए बी सी, तो इसमें ये थीटा क्या होगा? तो आप कहोगे भैया ये जो थीटा आप लिख रहे हैं, ये थीटा जो होगा है ना, ये थीटा होगा हमारा आर्क अपॉन में रेडियस, मतलब बी सी अपॉन में ए सी। बी सी कौन है? तो epsilon two minus epsilon one upon में ये कौन है? तो sigma two minus sigma one, मतलब ये क्या है भैया? तो ये है आपका प्रतिबल। ये नीचे कौन दिख रहा है आपका? तो नीचे दिख रही है विकृति, तो मतलब del epsilon upon del sigma, इसी को हम कहते हैं क्या भाई, थीटा। और ये थीटा अल्टीमेटली किससे निर्देशित होता है? ई से। तो इसको आप इजीली लिख सकते हो कि ये है भैया हमारा ई। मतलब इस ग्राफ का जो स्लोप है वो किसको बता रहा है भाई? तो ये जो ई लिख रहे हैं इसी को हम कहते हैं मॉड्यूलस ऑफ elasticity, प्रत्यास्थता गुणांक है ये, प्रत्यास्थता गुणांक है ये, मॉड्यूलस ऑफ elasticity है ये। तो चलिए पहला कर्व तो मुझे समझ में आया है ना, तो मैं एक काम करता हूं, अभी मैं इसको हटाता हूं एंड अब हम सीधे सीधे इस ग्राफ को ड्रॉ कर लेते हैं। तो भैया ये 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 गायब गायब, ठीक है, ये उड़ा दिए।
ठीक, अब क्या करना है मुझे, अब मुझे सिंपली यहां पर सिंपली यहां पर जब ग्राफ ड्रॉ करना है तो इन दोनों के बीच में आपको समझ में आ चुका है कि भैया बननी है क्या, स्ट्रेट लाइन। क्या बनेगी, सीधी सरल रेखा, ये बन गई। ये हमारी ये हमारी जो सीधी सरल रेखा है ये किसको निर्देशित कर रही है, तो ये प्रत्यास्था गुणांक है, ये ई है, ये ये हमारा ई है, ठीक है, ठीक है, ये क्या हो गई, ई हो गई। और अगर और अगर इसके आगे की तरफ बढ़ेंगे, मतलब यहां पर एक पॉइंट मैं बनाता हूं, इसको मैं मार्क कर देता हूं पॉइंट ए। ये यहां तक ये वस्तु कैसी चल रही है, तो ये पूरी वस्तु जो है, ये पूरी यहां तक जो वस्तु रहने वाली है ये प्रत्यास्थ रहने वाली है, मतलब इसको इलास्टिक रीजन कहते हैं। ये प्रत्यास्थ रहेगी। प्रत्यास्थ रहने के बाद प्रत्यास्थ रहने के बाद हम कहां पहुंचेंगे भाई, तो हम जरा इसकी चर्चा करें, हम इसी डायग्राम से लेते हैं। ये हो गए हमारे इलास्टिक। इसके बाद में हम उसको कहते हैं हम इलास्टिक लिमिट। ये जो हमारी ये जो हमारी ए है, इसको ही हम कहते हैं प्रत्यास्थता की सीमा। ये क्या है, प्रत्यास्थता की सीमा। मतलब यहां तक अगर आपने कोई बल लगाया है, ये पहला केस देखिए, यहां तक अगर आपने कोई बल लगाया है, इसके अंदर विकृति उत्पन्न करिए, बल हटाएंगे वापस अपने शेप में आ जाएगा। और किस फॉर्म से, तो प्रतिबल इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू विकृति, मतलब सीधे स्ट्रेट गया और वापस भी इसी पर आएगा। ठीक है, स्ट्रेट गया और वापस भी इसी पर आएगा। लेकिन जैसे ही यहां से थोड़ा सा और आपने बल के मान को बढ़ाया, आपने क्या कहा, थोड़ा सा और बल के मान को बढ़ाइए, तो मैं बल के मान को थोड़ा और बढ़ाता हूं, तो यहां से अब स्ट्रेट ना मिलकर के ये कर्व हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, कर्व हो जाएगा। और एक और पॉइंट यहां पर मार्क करता हूं, इसको ये ये पॉइंट है हमारा, इस पॉइंट को हम मार्क करते हैं, लिखते हैं इसको बी। ये बी पॉइंट तक क्या होगा कि अगर आपने उसके ऊपर फोर्स हटा दिया, बी पॉइंट तक क्या है, आपने बल हटा दिया, आपने क्या किया, आपने बल को हटा दिया। अगर आपने यहां पर बल के मान को हटा दिया है तो आपको क्या मिलने वाला है, आपने बल के मान को हटाया तो आपको ये वापस से रीगेन होता हुआ नहीं मिलेगा, ठीक है ना, ये वापस से रीगेन होता हुआ नहीं मिलेगा। कहां गया, ये रहा, ये रहा। अब ये वापस अपने आप को रीगेन नहीं करेगा, स्थायी परिवर्तन आ गया, ठीक है। और इसके बाद थोड़ा सा और आगे अगर बढ़े तो इसके बाद मुझे एक और पॉइंट मिलता है, एक और पॉइंट है मेरे पास में, ये बी को थोड़ा सा और करीब ले आता हूं।
ये थोड़ी देर तक और अभी अपना बिहेवियर शो कर रहा है। फिर इसके बाद एक पॉइंट मिलता है सी। सी ऐसा पॉइंट है कि अगर आपने बल को हटाया तो ये अगर अपने आप को रीगेन भी करेगा तो वो ये अपने आप को रीगेन तो कर रहा है, लेकिन रीगेन करने के बाद वापस अपने को इसी पाथ पे वापस नहीं आएगा। ये कैसा आएगा भाई? तो जितना आपने देखिए यहां तक मैं समझ में आ रहा है कि ये जो विरूपकता थी अपने आप को 100% रीगेन करेगी, लेकिन उससे अगर आगे अगर आपने बढ़ाया तो अपने आप को रीगेन तो करा, अपने आप को रीगेन तो किया, लेकिन उसी पाथ पर रीगेन नहीं करेगी। ये, ये ओ से ए तक गए थे तो ए ओ वापस नहीं आएंगे, सी से ओ गए थे तो सी ओ वापस अब नहीं आएंगे। यहां पर तो ए ओ गए थे और ए ओ वापस आ गए। ये प्रत्यास्था सीमा के अंदर तो वापस 100% गेन होगा, लेकिन सी बिंदु पर नहीं होगा। सी बिंदु पर गेन होते समय ये ओ, ओ डैश बन जाएगा। इससे और अगर आगे आगे बढ़ गए तो ये यहां तक जाएगी और इसके बाद ये फ्रैक्चर हो गई। ये यहां के बाद क्या हो गई? फ्रैक्चर हो गई, टूट गई। इसको हम फ्रैक्चर पॉइंट कहते हैं। इसके बाद वो परमानेंटली डिफॉर्म हो गई, विकृत हो गई, ये तोड़ दिया आपने, ये टूट गया, ये ये कंडीशन, ये विकृत हो गई, ये टूट गई यहीं कहीं, ठीक है। तो ये परमानेंटली टूट जाना, यानी मैं यहां पर लिख सकता हूं क्या, इसको, इसको मैं लिख सकता हूं इसके बियॉन्ड ये वाले, ये पूरी लिमिट, ये वाली लिमिट तो हो गई हमारी क्या, प्रत्यास्थ इलास्टिक लिमिट। इसके बाद ये वाली जो लिमिट है, है ना, इधर वाले जो रेंज है, ये पूरा जो क्षेत्र है, इसको हम कहते हैं क्या, प्लास्टिक रीजन। इसको क्या कहते हैं हम, प्लास्टिक क्षेत्र। ये पूरा प्लास्टिक क्षेत्र है। अब आइए स्टैंडर्डली अब हम जरा डिस्कस करें। तो देखिए क्या कहना चाह रहे हैं ये पूरी बातों में। तो कह रहे हैं एक धात्विक तार पर आरोपित प्रतिबल और विकृति के बीच में ग्राफ प्रदर्शित किया गया है, इसे प्रतिबल विकृति ग्राफ कहते हैं। यह हमारा प्रतिबल और विकृति ग्राफ है, ठीक है। इस ग्राफ के प्रेक्षण से निम्नलिखित जानकारियां प्राप्त होती। क्या क्या इस ग्राफ से हमें प्राप्त हो रहा है, तो देखिए अब ग्राफ OA भाग सरल रेखा होता है। अभी हमने डिस्कस किया O से A तक में ये कैसा दिख रहा है, ये स्ट्रेट लाइन दिख रहा है, मतलब यहां पर हमारा जो हुक्स लॉ है वो फॉलो हो रहा है, यानी यहां पर ये जो स्लोप है वो ई को दिखा रही है, मॉड्यूलस ऑफ elasticity को दिखा रही है, प्रत्यास्थता गुणांक को दिखा रही है, ठीक है। यह प्रदर्शित करता है कि प्रतिबल विकृति के अनुक्रमानुपाती होता है, जो कि हुक का नियम है। मतलब यहां पर प्रतिबल और विकृति एक दूसरे के समानुपाती है, स्ट्रेट लाइन बन रहा है, मतलब भैया ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होने का मतलब ही होता है कि दोनों एक दूसरे के समानुपाती है। ए बिंदु के संगत प्रतिबल को अनुक्रमानुपाती सीमा यानी प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट कहते हैं। ए जो है इसको ही हम प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं भैया कि यहां तक में ये बिल्कुल आपको आइडियली, मतलब आइडियल तो देखिए आइडियल आपको कभी भी प्रत्यास्था मिलेगी नहीं, क्योंकि आइडियल प्रत्यास्था का मतलब होता है कि अगर मैंने उसको खींच करके जितना लंबा किया अगर छोड़ूंगा तो 100% रीगेन होना चाहिए, तो पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं कहलाती है। तो ऐसा होगा नहीं, कोई भी पूर्ण प्रत्यास्थ नहीं होता, तो वापस से रीगेन 100% की तो नहीं होगी, कुछ ना कुछ परमानेंट डिफॉर्म हो ही जाते हैं। तो देखिए अगले पॉइंट पे आते हैं।
अगले पॉइंट में कह रहे हैं कि भैया अच्छा इसमें कुछ कुछ नाम जो है वो देख लेते हैं। ए जो है वो अनुक्रमानुपाती सीमा है, है ना, ये जो है ये इसको इसको हम कहते हैं अनुक्रमानुपाती सीमा। ये जो बी दिख रहा है ये प्रत्यास्था सीमा है, इसको इलास्टिक लिमिट कहते हैं। सी जो आपको दिख रही है ये पराभव पॉइंट है, मतलब यील्ड पॉइंट है ना, पराभव बिंदु, एल पॉइंट बोलते हैं। इसके बाद अब वो टूटने की तरफ चली जाएगी। और डी जो है, डी जो यहां पर दिख रहा है इसको त्रोटन बिंदु कहते हैं, यहां से अब ये टूट जाएगी, त्रोटन बिंदु, ठीक है। ई जो है, है ना, इसके बाद मतलब डी के बाद अब ई वाला जो रेंज है वो टूट चुका है पूरा। ओ बी जो दिख रहा है ये पूरा प्रत्यास्थ क्षेत्र है, मतलब यहां से यहां तक का ये जो पूरा रेंज जो दिख रहा है ये पूरा प्रत्यास्थ है। इसके बाद अगर अपन देखते हैं बी डी, बी से डी तक ये वाला जो क्षेत्र है, ये वाली जो क्षेत्र है ये है प्लास्टिक, प्लास्टिक मतलब जहां पर रीगेन नहीं होगा। और ई के बाद इधर तो अब फ्रैक्चर हो गया है ना, ये टूट चुका है, इसके बाद ये तो फ्रैक्चर है, इसके बाद फ्रैक्चर हो गया। तो आप देखिए ये आपको है ना बहुत सारी जगहों पे ये जो आपको stress strain कर्व मिलेगा वो अलग अलग तरीके के मिलेंगे, लेकिन सब लोग एक ही चीज को डील करते हैं कि भाई शुरू में स्ट्रेट लाइन होगी, मतलब शुरू में प्रतिबल विकृति के समानुपाती होगा, लेकिन थोड़ी देर के बाद जाने के बाद में है ना प्रतिबल विकृति के समानुपाती नहीं होगा। आप बल हटाएंगे अपने आप को रीगेन करेगा, लेकिन समानुपाती नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद पता चलता है कि भैया अब अगर आपने बल लगाया तो वो टूटेगा, ठीक है, लेकिन उसके पहले कुछ देर के लिए वो परमानेंट डिफॉर्म हो जाएगा। तो जहां परमानेंट डिफॉर्म हो रहा है उसको हम कहते हैं प्लास्टिक सीमा, प्लास्टिक क्षेत्र, ठीक है। तभी तो आघात वर्धनीयता का गुण जितना होता है वो प्लास्टिक रेंज ही कहलाती है ना। जैसे लोहे की शीट को आप पीट पीट करके पीट पीट करके उसमें आपने चेंजेस ला दिए तो वो चेंज परमानेंट हो जाता है, उसकी पतली शीट बना रहे हैं, मतलब वो परमानेंट चेंज है, मतलब वो प्लास्टिक रेंज में है। और इलास्टिक रेंज में कब तक है, आपने लोहे पर हथौड़ा मारा तो जब हथौड़ा अगर लोहे पे मारा होगा तो उसका शेप चेंज हुआ होगा, लेकिन जैसे ही हथौड़ा हटा मतलब फोर्स खत्म हुई, वापस से अपने आप को रीगेन कर लिया। तो आपको लगता है कि भैया वहां तो कोई चेंज ही नहीं हुआ, मैं कब से लोहे को पीटे जा रहा हूं, कोई चेंज नहीं हो रहा, लेकिन वहां पर चेंज हो रहा है। तभी तो आप देखो ना, एक ऐसी ऐसी कोई चीज देखो जहां पे है ना वो लोहा पीटने के लिए जो एक स्टैंड रखते हैं जिसको बार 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 लोहे से पीटते हैं, है ना, हथौड़े से पीटते हैं, तो एक बार में तो उसका शेप चेंज नहीं होता। लेकिन अगर आप देखोगे कि वो जो है ना लोहार के पास में रखा है वर्षों से, तो पीटते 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 उसका जिस पे रख के लोहा पीट रहे उसी का शेप चेंज हो गया।
तो एक बार में तो आपको चेंज नहीं दिखा, लेकिन बहुत बार पीटते पीटते उसका ही शेप चेंज हो गया। अगर बहुत बार पीटते पीटते उसी का शेप चेंज हो गया, इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है कि भैया ऐसा नहीं है कि जो हमने जितनी बार फोर्स लगाया था उसमें कुछ शेप चेंज नहीं हो रहा था, हो रहा था, लेकिन वो हमें दिख नहीं रहा था, वो इलास्टिक सीमा के अंदर थी। ठीक है, तो देखिए हम जरा एक एक करके देखते हैं। और तो बिंदु ए के आगे बिंदु बी तक तार में प्रत्यास्था का गुण तो पाया जाता है, किंतु प्रतिबल विकृति के अनुक्रमानुपाती। ये वाला जो रेंज आप देख रहे हैं ना, यहां पर, यहां पर, ये यहां पे तो आपको दिख रहा है कि प्रतिबल और विकृति एक दूसरे के समानुपाती है, मतलब प्रतिबल ये सिग्मा समानुपाती एप्सिलॉन है, लेकिन यहां पर ये दोनों प्रोपोर्शनल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये कर्व है, स्ट्रेट लाइन है, मतलब कि सीधे जिस पाथ पे गए थे अगर उसका रिवर्सल लेंगे तो वापस आएगा। यहां पे ये कर्व हो गया, तो जिस तरीके से ए से बी गया, बी से ए वापस नहीं आएगा। तो इसीलिए कहते हैं कि वापस तो आएगा लेकिन 100% रीगेन नहीं होगा। तो इसलिए कहते हैं कि भैया किंतु प्रतिबल विकृति के अनुक्रमानुपाती नहीं होता। तथापि ओ और बी के बीच कहीं भी भार को हटा लिया जाए तो तार बी ए ओ पथ द्वारा अपनी मूल लंबाई को प्राप्त कर लेता है। ठीक है, मतलब अगर आपने यहां पे फोर्स हटा दिया, जो मैंने लेंथ बढ़ाने के लिए एक फोर्स लगा था, उस फोर्स को अगर हटा दिया तो ये बी ए ओ वापस आएगा, ठीक है ना, लेकिन विकृति के समानुपाती नहीं है, है ना, प्रतिबल समानुपाती विकृति के नहीं है। ठीक है, बस इतनी सी कहानी कि यहां पर हुक्स लॉ ए से ऐसा सीधा लिख दो, ए बी रीजन में हुक का नियम फॉलो नहीं होता। ठीक है, मतलब प्रतिबल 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 समानुपाती नहीं है विकृति के, प्रतिबल जो है वो समानुपाती नहीं है विकृति के। ठीक है, बिंदु बी को प्रत्यास्थता की सीमा, मतलब इसलिए इसको इलास्टिक लिमिट कहते हैं। इलास्टिक लिमिट का मतलब होता है कि अगर उससे ज्यादा फोर्स लगा दिया तो परमानेंट डिफॉर्म हो जाएगा। अगर हमने उससे ज्यादा बल लगा दिया, ये ये जो लग रहा था तब तक चलेगा, इससे ज्यादा बल लगा दिया तो ये स्थायी परिवर्तन हो गया, परमानेंट डिफॉर्म हो गया। तो अगर परमानेंट डिफॉर्म हो गया तो मतलब क्या है भैया, वो इलास्टिक लिमिट है, उसके आगे अगर और बल लगा देंगे तो वो अब वापस अपने आप को रीगेन नहीं करेगा। तो स्पष्ट है कि ओ और बी के बीच तार का पदार्थ प्रत्यास्थ आचरण प्रदर्शित करता है, मतलब ओ से बी तक में यह प्रत्यास्था का गुण है, ये जो पूरा रीजन है ये पूरा रीजन प्रत्यास्था का गुण है, ये पूरे रीजन में प्रत्यास्था का गुण है। ठीक है, इस पूरे रीजन में प्रत्यास्था का गुण है, ओ से बी ये ये पूरा, ये पूरा रीजन प्रत्यास्था का गुण है। बियॉन्ड इसके, बियॉन्ड इसके यहां पर प्रत्यास्था का गुण हमें देखने को नहीं मिलेगा बस। ठीक है, तो इसीलिए इसको कहते हैं हम क्या, इलास्टिक लिमिट। यहां तक ये प्रत्यास्थ दिख रहा है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट को अगर देखें तो देखिए और भी इसमें बहुत सारे पॉइंट्स हमें मिलेंगे, है ना। सभी पॉइंट्स को इकट्ठे करते जा रहे हैं इसलिए उसको हटा नहीं रहे, ठीक है। तो देखिए ग्राफ ओ बी भाग को प्रत्यास्थित मतलब इलास्टिक रेंज कहते हैं। ये जो है ना, ये ये इलास्टिक रेंज है, है ना, ये प्रत्यास्थ रेंज है, ठीक है, प्रत्यास्थ क्षेत्र कह सकते हैं, ठीक। अब पढ़ते हैं हम जरा बिंदु बी के आगे, बिंदु बी से अपन आगे बढ़ रहे हैं, बिंदु बी के आगे और डी के बीच माना सी पर तार पर लटकाए गए भार को और बढ़ाने पर तार में प्रत्यास्था का गुण समाप्त हो जाता है। बी से आगे बढ़ाते गए बढ़ाते गए, सी के बाद अब क्या हो गया भैया, प्रत्यास्था का गुण समाप्त। सी तक अभी भी प्रत्यास्था, लेकिन जब आप बल हटाते थे तो वापस वापस जो है, वापस आने की जो कहानी थी वो बी ए ओ ना होकर के सी से सीधे ओ डैश थी। मतलब आप है ना एक कंडीशन समझो, स्प्रिंग को अपन ने थोड़ा सा खींचा वापस आ गया, थोड़ा ज्यादा खींचा अभी भी वापस आया, थोड़ा और ज्यादा खींचा तो थोड़ा सा वापस तो आया लेकिन ओरिजिनल शेप में नहीं आया। ये सी वो बिंदु है कि आपने खींच तो दिया, कुछ परमानेंट डिफॉर्म हो गए और कुछ वापस आने की अभी भी कोशिश कर रहे हैं, कुछ जो है वो परमानेंटली चेंज हो गए, कुछ वापस आने की अभी भी कोशिश हो रही है, तो मतलब वापस अपने मूल स्थिति में नहीं आया। कुछ जो थे वो परमानेंटली क्या हो गए, चेंज हो गए, तो वो वापस जो आएगा, वापस आने का एक दूसरा रास्ता होगा जिसके जरिए वापस आएगा। मतलब पहले जो स्प्रिंग को खींचने में जिस तरीके के बिहेवियर को चेंज करके आपने उसकी लेंथ बदली थी, बल हटाने पर वो वापस से सारे बिहेवियर, सारे गुणधर्म को अपना लेता था। अभी इस सी पॉइंट पे क्या हुआ कि कुछ जो है वो अब अपने पुराने गुणधर्म को नहीं अपनाएँगे और कुछ अपना लेंगे, तो जो अपना लेंगे उसकी वजह से वापस अपनी स्थिति में आने की वो कोशिश करेगा। तो ये पॉइंट होता है हमारा सी। मतलब बी के आगे, बी और डी के बीच में एक सी बिंदु पर लटकाए गए भार को बढ़ाने पर तार में प्रत्यास्था का गुण समाप्त हो जाता है। अतः भार को हटाने पर भी C B A O, C B A O ये वाला रास्ता पथ का अनुसरण नहीं करता, बल्कि ये इस रास्ते का अनुसरण नहीं करता, बल्कि सीओ डैश पथ का अनुसरण करता है। ये देखिए, ये सीओ डैश से वापस आ जाता है, ये सीओ डैश से वापस आता है, इसका अनुसरण नहीं करता है। यानी कुछ लोग परमानेंट डिफॉर्म हो गए उसमें। स्पष्ट है कि प्रतिबल शून्य होने पर भी तार के पदार्थ में स्थायी विकृति ओ ओ डैश उत्पन्न होगी। ये एक ऐसा है, ये स्थायी विकृति है। ये जो ओ ओ डैश यहां पर उत्पन्न हुआ है, ये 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 स्थायी विकृति है, परमानेंट डिफॉर्म हो गए। ओ ओ डैश को स्थायी विरूपण कहते हैं। ये जो है यही स्थायी विरूपण है। ये उसमें एक परमानेंट चेंज मिल गया, ये उसमें क्या मिल गया, एक परमानेंट बदलाव मिल गया। पूरे में नहीं मिला लेकिन इतने में तो परमानेंट मिल गया, ठीक है। अभी भी वो, अभी भी वो इलास्टिक गुण रख रहा है, लेकिन, लेकिन भैया उस तरीके का नहीं है कि वो हंड्रेड परसेंट अपने आप को रीगेन कर सके, ठीक। चलिए और आगे बढ़ लिया जाए।
तो अब कहते हैं कि बिंदु बी के आगे तार में स्थायी विरूपण होने लगता है। वैसे तो बी के बाद में ही, ये बी के बाद में ही यहां से जैसे ही आगे बढ़ना शुरू कर रहे हैं, इन सभी जगहों पर क्या होने लग रहा है, स्थायी विरूपण धीरे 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 होने लग रहा है। अतः बिंदु बी को पराभव बिंदु मतलब यील्ड पॉइंट भी कहते हैं। ठीक है, बिंदु बी को नहीं भैया, बिंदु सी को, ठीक है, सी को कहते हैं यील्ड पॉइंट। ठीक, जो सी है इसको हम यील्ड पॉइंट कहते हैं, हम इसको पराभव पॉइंट कहते हैं। ये वो पॉइंट होता है, देखिए बिंदु बी के संगत प्रतिबल को पराभव समर्थ मतलब यील्ड स्ट्रेंथ कहते हैं। बी और डी के बीच के विरूपण को प्लास्टिक विरूपण कहते हैं। ये जो है ना, ये पूरा रेंज बी से डी तक की अब जो बात करें, ये हमारा जो है यील्ड स्ट्रेंथ होता है। यील्ड स्ट्रेंथ इसको कहते हैं, यहां से यहां तक की जो स्ट्रेंथ है इसको यील्ड स्ट्रेंथ कहते हैं। इसी के कारण किसी वस्तु के अंदर में तन्यता का गुण होता है, वो तन्य होता है, मतलब उसको अगर तन्यता ना कहते वो आघात वर्धनीयता कहता हूं मैं, है ना, वो आघात वर्धनीय होता है। मतलब उस पर अगर आपने कितना भी ज्यादा पीटा पीटी करके उसकी पतली पतली शीट्स बनाने की कोशिश करी तो वो पतली पतली शीट्स में तब्दील हो सकता है। ये लिमिट जिसका जितना ज्यादा होगा वो उतनी पतली शीट बनाएगा, और ये जितनी लिमिट कम होगी वो उतनी पतली शीट बनाएगा, क्योंकि डी के बाद तो टूटने वाला है ना, और बी के बाद अपने शेप में परमानेंट चेंज करने वाला है। बी के पहले आपने है ना, आप एक समझो, एक है ना, एक लो, एक शीट ली, आपने उस पर हथौड़ा मारा मारा, उसमें कोई चेंजेस नहीं है, मतलब उसमें इलास्टिक प्रॉपर्टी है। आपने जब हथौड़ा मारा तो उसमें विकृति हुई, बल हट गया, वापस अपने आप को रीगेन कर लिया, मतलब ओके वो पर। आपको हथौड़ा मारने से पहले और हथौड़ा मारने के बाद आपको समझ में आता है यार उसमें तो कोई विकृति हुई ही नहीं। लेकिन अगर आपने बी से ज्यादा फोर्स लगाया, मतलब बी से ज्यादा उसको पीट पीट करके चेंज करने की कोशिश करी, तो भैया वो क्या होने लगता है, वो परमानेंटली अब फैलना शुरू करेगा। ठीक है, अब अगर ये बी से डी का रेंज ज्यादा होगा तो उसमें फैलाव ज्यादा उत्पन्न कर सकते हैं, मतलब उसकी उतनी पतली शीट बना सकते हैं आप। और डी जितना करीब होगा इसके उतनी उतनी मोटी शीट बनेगी। क्यों मोटी? क्योंकि डी टूटने का है। अब डी से ज्यादा अगर आपने फोर्स लगा दिया तो टूट जाएगा ना, तो ये रेंज जितना ज्यादा होगा उतना उसकी प्लास्टिक रीजन होगी, प्लास्टिक रीजन जितना छोटा होगा वो उतना भंगुर होगा। जैसे मान लीजिए मैं कांच ले लेता हूं, कांच कांच, अब उसको भैया एक फोर्स लगाते हैं तब तक तो वो सहन करता है ना, कांच में कुछ नहीं होता, लेकिन एक फोर्स के बाद वो सीधे टूटता है, तो उसमें प्लास्टिक रेंज नहीं होता, उसमें प्लास्टिक रेंज होता ही नहीं है। सीधे ये बी के बाद वो कहां पहुंच जाता है, डी पर। तो मतलब डी इसके लिए क्या होगा, कांच के लिए ये बी के जस्ट बाजू में ही रखा होगा, डी बी के जस्ट बाद रखा है डी, तो मतलब वो क्या होता है भाई, उसके अंदर में ये जो पराभव पॉइंट है, है ना, पराभव पॉइंट है, पराभव सामर्थ्य जो है, यील्ड स्ट्रेंथ है, वो नहीं होती है कांच के अंदर भाई। और जिसके अंदर ये नहीं होगी वो उतना ज्यादा मतलब डक्टाइल नहीं होगा, उसको पीट पीट करके उतनी पतली शीट्स नहीं बना सकते। अभी आई थिंक समझ में आई होगी बात। आगे बढ़ते हैं। बिंदु डी के संगत प्रतिबल के चरम तनन सामर्थ्य तथा बिंदु डी को चरम सामर्थ्य बिंदु भी कहते हैं। ये डी जो है ये चरम सामर्थ्य बिंदु है, मतलब यहां तक वो सहन करने को तैयार है, यहां तक वो टूटेगा नहीं, यहां तक वो सहन करेगा। चरम सामर्थ्य कहने का मतलब ये हमारा जो यील्ड स्ट्रेंथ है वो मैक्सिमम यील्ड स्ट्रेंथ है, ये बी मिनिमम है और डी मैक्सिमम है, ठीक है। यहां तक वो आपके द्वारा लगाए गए बल का सहन करने वाला है। इस बिंदु के आगे आरोपित भार को कम करने पर भी अतिरिक्त विकृति उत्पन्न हो जाती है और बिंदु पर तार टूट जाता है। डी से ज्यादा थोड़ा बहुत भी फोर्स लगेगा, अब वो वापस रीगेन नहीं होना और स्टेबल भी नहीं होना, वो टूटेगा। अब वो क्या हो जाएगा, टूट जाता है। बिंदु ई को भंजन बिंदु या त्रोटन बिंदु कहते हैं, मतलब फ्रैक्चर पॉइंट कहते हैं, ठीक है। ये जो आगे का पूरा रीजन ही है वो त्रोटन है, है ना। तो ये ई जो है ये भंजन है, अब ये आगे टूट चुका है, तथा इसके संगत प्रतिबल को भंजन प्रतिबल या त्रोटन प्रतिबल कहते हैं। ये अब यहां पे जो आपने प्रतिबल लगाया उसको भंजन प्रतिबल कहिए, उसको त्रोटन प्रतिबल कहिए, मतलब आपने इतना फोर्स लगाना है कि वो टूट जाए। तो आपको पहले उसके प्रत्यास्थता की सीमा को पार करना होगा, फिर उसके प्लास्टिक रीजन को पार करना होगा, फिर इसके बाद आप कहां जाएंगे भैया, उसके त्रोटन सेक्शन में, मतलब उसके फ्रैक्चर पॉइंट पे। यानी अगर आपको जैसे देखा होगा ना, एक तार आप ऐसा ऐसा करके तोड़ते हो, ऐसा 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 मोड़ मोड़ करके, तो भैया पहली बार में क्या कुछ नहीं होता, फिर किया फिर किया फिर किया, तो मतलब वो धीरे धीरे वो तार अब परमानेंटली मुड़ जाता है, आप सीधा कितना भी करो सीधा नहीं होता, वहां ऐसा उचका हुआ ही मिलता है। तो वो वाला प्लास्टिक रीजन है। उसके बाद भी अभी अगर आप फोर्स लगा रहे हो तो क्या हो जाता है, वो टूट जाता है। तो आपको उस लिमिट तक फोर्स लगाना होता है तोड़ने के लिए, तब जाकर के आप फ्रैक्चर पॉइंट पे पहुंच पाते हैं, ठीक है। तो ग्राफ में ये पूरी बातें हमें इजीली क्लियर हो जाती है, ठीक। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो अब हम कहते हैं भैया पदार्थों के वर्गीकरण की चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। ये ग्राफ में अब I think कि किसी भी प्रकार की कोई समस्या अब नहीं होनी चाहिए, है ना। ये हमारा प्रत्यास्थ रीजन था, ये हमारा प्लास्टिक रीजन था और ये हमारा फ्रैक्चर रीजन है। मतलब वहां के बाद अब वो टूट गया, अब वो बचने वाला नहीं है, ठीक है ना। तो प्रत्यास्थ रीजन में क्या था भैया, अगर हमने फोर्स हटा दिया तो वापस से रीगेन हो रहा था। प्लास्टिक रीजन में क्या था, आप फोर्स हटाओगे भी तो रीगेन नहीं होगा, और फ्रैक्चर में तो खत्म ही होगी ना बात। अब उसके बाद तो भैया वो टूटा और गया, खत्म हुआ, अब वापस तो होने की कोई संभावना है ही नहीं। तो इसके आधार पे हमने पदार्थों का वर्गीकरण किया और क्या पाए कि ये पदार्थ तीन तरीके के हो गए। कैसे कैसे? तो एक ऐसे पदार्थ थे, ठीक है, जिनको हम क्या कहते हैं भैया, आघात वर्धनीय या फिर तन्य पदार्थ, मतलब डक्टाइल मटेरियल। देखिए, प्रतिबल विकृति ग्राफ के आधार पर पदार्थों को निम्न वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है। मतलब मैं अगर उसमें प्रतिबल लगा रहा हूं तो उसमें होने वाली जो विकृति है, कुछ जगहों पे तो मुझे स्ट्रेट दिखती है, लेकिन कुछ कंडीशंस में मुझे स्ट्रेट नहीं दिखती। ठीक है, जैसे इस ग्राफ के हम अगले अगले पॉइंट में चर्चा करते हैं। अभी यहाँ पर हम जरा देखते हैं कि आघात वर्धनीयता या तन्य कौन होते हैं। तो इन पदार्थों के लिए प्लास्टिक क्षेत्र विस्तृत होता है, लार्ज होता है, अर्थात प्रत्यास्था सीमा और त्रोटन बिंदु के बीच पृथक्करण मतलब सेपरेशन अधिक होता है, जैसे तांबा, एल्यूमिनियम, लोहा आदि आघात वर्धनीय। जितने भी मेटल्स हैं ना, वो जनरली आघात वर्धनीय है, क्योंकि मेटल्स में क्या होता है, मेटल्स में क्या होता है, ये जो रेंज हमने बनाई हुई है, ये जो हमारी रेंज है, देखिए ये बी है, है ना, ये सी है, ये डी है। अब इसके बाद ये फ्रैक्चर हो गया, खत्म हो गया। ये ये बी से ये डी तक का ये जो रेंज है ना, ये वाला जो रेंज है, ये ये पूरा, ये पूरा प्लास्टिक रेंज है। और इसकी रेंज को थोड़ी सी और बढ़ाते हैं, है ना, यहां तक ये पूरा प्लास्टिक, इसको हटा ही लेता हूं, ठीक है। अब थोड़े से अलग कलर्स रख दें, ये प्रत्यास्थ हो गया, ये जो हो गया, ये हो गया हमारा प्लास्टिक। प्लास्टिक मतलब अगर आपने फोर्स लगाया तो वो अपने अंदर चेंजेस होने देंगे। ये बीडी की रेंज जितनी ज्यादा होगी, बीडी की रेंज जितनी ज्यादा होगी, उतना ज्यादा वो तन्य होंगे, उतने ज्यादा ये तन्य होंगे। अब बीडी कहीं पे उठा करके ई यहां पे आ गया तो ये और ज्यादा तन्य कहलाएगा। मतलब इसमें तन्यता का गुण मुझे और ज्यादा देखने को मिलेगा। प्लास्टिक रेंज का मतलब ही समझ में आ रहा था कि भैया ये इसके पहले तक तो आपने जैसी फोर्स हटाया अपने आप को रीगेन कर लिया, लेकिन इसके बाद उसने अपने आप को चेंज करना शुरू किया। तो आपने थोड़ा सा बल लगाया, थोड़ा सा चेंज आएगा, थोड़ा और बल लगाया, थोड़ा और चेंज, थोड़ा और बल, थोड़ा और चेंज। ये कब तक आप उसमें बदलाव ला सकते हो? जब तक कि वो टूट ना जाए। तो टूटना मतलब डी बिंदु पर ना पहुंचे। अब अगर बी से डी के बीच की दूरी ज्यादा हुई तो उसकी तन्यता भी तो ज्यादा होगी ना, मतलब वो ज्यादा फोर्स सहन कर सकता है, ज्यादा तन्यता दिखाएगा। ठीक है, तो इसीलिए कहते हैं कि पदार्थों के लिए प्लास्टिक क्षेत्र क्या होता है? विस्तृत। जिसका प्लास्टिक क्षेत्र विस्तृत है वो आघात वर्धनीय है, वो तन्य है। अगला, जब हम भंगुर पदार्थ की बात करेंगे, हम ब्रिटल मटेरियल की अगर हम बात करते हैं, भंगुरता का मतलब क्या होता है भाई? जब बी और डी अगर है ना बहुत ज्यादा कनेक्ट हो जाए, ये जो डी है, ये जो डी है, अगर यहीं पर आ गया डी, मतलब इसके बी और डी के बीच में अब कोई गैप ही नहीं, मतलब बी और डी के बीच में गैप नहीं, यानी इसके पास में अब कोई ऐसा ये प्लास्टिक रीजन है ही नहीं। प्लास्टिक रीजन तो वही था ना कि अगर आपने इलास्टिक लिमिट से ज्यादा फोर्स लगा दिया तो भैया वो अपने आप में परमानेंट चेंज करता था। तो जो मैंने अभी एग्जांपल लिया था आपके लिए कांच का, कांच को अगर आप देखते हैं तो एक बल को एक लिमिट तक ही आपके फोर्स को एक लिमिट तक ये आपके द्वारा लगाए गए फोर्स को सहन तो करेगा। भाई ओ से ए या ओ से बी तक अल्टीमेटली वो आपके द्वारा लगाए गए बल को सहन करेगा, क्योंकि कांच ऐसा तो होता नहीं कि छूते से टच टच करते से टूट गया। नहीं भाई, आप अगर टच करते हो तो कुछ कुछ तो फोर्स को उसने सस्टेन करना है, कुछ तो बल को वो क्या करता है भाई, अवेल करता है। इसके बाद अगर बल को बढ़ाते हैं तो टूटता है। मतलब उसमें यह नहीं आना है कि भैया पहले क्या होगा, मैंने बल लगाया तो पहले विरूपकता नहीं आएगी, फिर उसमें विरूपकता आएगी, फिर वो टूटेगा। जैसे लोहे में क्या हो रहा है, लोहे के तार में ही मैंने आपको एग्जांपल दिया, आपने पहले बल लगाया तो पहले वो मुड़ा, थोड़ी देर तक आपने उसको उसका शेप चेंज करते रहे करते रहे, तब जाकर के वो टूटा। कांच में ऐसा नहीं होगा, कांच में विरूपकता नहीं आएगी, वो सीधे क्या होगा भाई, पहले प्रत्यास्था देगा, आप जो बल लगा रहे हैं उसका वो विरोध करेगा, और इसके बाद अगर और आपने फोर्स लगा दिया तो सीधे टूट जाएगा। यानी यहां पर बीडी की रेंज बिल्कुल कम होती है या फिर नहीं होती। तो इन पदार्थों के लिए प्लास्टिक क्षेत्र छोटा होता है, अर्थात प्रत्यास्था सीमा और त्रोटन बिंदु के बीच पृथक्करण बहुत ही कम होता है, जैसे ढलवा लोहा, कांच आदि सब भंगुर पदार्थ है। भंगुर का ब्रिटल का मतलब ये होता है जो टूट जाए तुरंत ही, मतलब एक लिमिट तक फोर्स को सस्टेन किया उसके बाद जस्ट क्या हो जाए, टूट जाए। अब और ब्रिटल में क्या होता है, तो ब्रिटल में जैसे कांच के आ, मिट्टी के घड़े भाई, है ना, कांच के घड़े क्या बनाएंगे, मिट्टी के जो घड़े होते हैं वो भी ब्रिटल पदार्थ होता है, वो ब्रिटल कह सकते हैं उसको, वो भंगुर है, वो एक फोर्स को सस्टेन करता है। भाई उसमें अगर पानी रखा है तो उतना वेट सहन तो कर रहा है ना, वेट सस्टेन तो कर ही रहा है। आप मटके में पानी भर करके मटके को उठा के एक जगह से दूसरी जगह तक ले जा सकते हैं भाई, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक लिमिट तक ही ना, उसके बियॉन्ड जैसे ही जाएंगे टूट जाएगा। मतलब ऐसा तो नहीं ना कि पहले मटका लंबा होगा फिर टूट जाएगा, भाई नहीं, मटका लंबा नहीं होगा, मटका सीधे टूटने वाला है। अब आती है बारी इस ग्राफ की। कुछ ऐसे होते हैं ना जिनको प्रत्यास्थलक कहते हैं, इलास्टोमर्स कहते हैं। इलास्टोमर्स का मतलब जहां पर प्रतिबल और विकृति के बीच का जो हम लोगों ने अभी ग्राफ देखा था, ये देखिए प्रतिबल और विकृति के बीच का हमने ग्राफ कैसा देखा था, ऐसा स्ट्रेट देखा था। यहां पे क्या था भाई, यहां पर थी विकृति और यहां पर कौन था, यहां पर था प्रतिबल। अगेन अभी अगर हम इसको देखते हैं तो ये हुक्स लॉ के अकॉर्डिंगली चल रहा है, मतलब stress upon strain is equals to E constant है। ये ई जो है ये नियत है, ये कांस्टेंट है। लेकिन कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जहां पर ये ई कांस्टेंट नहीं होता, ये अभी भी ई ही है लेकिन ये नियत नहीं है। यहां पर, यहां पर अगर देखेंगे तो ये जो है ना, ये, ये कांस्टेंट नहीं, ये, ये इसको क्या कहते हैं, अगर स्ट्रेट लाइन बन रही है मतलब ये ई कैसा है, ये नियत है, ये कांस्टेंट है। यहां पर अगर ई की बात करेंगे तो ये नियत नहीं है, ये नियत नहीं है। नियत नहीं है मतलब शुरू में अगर आप थोड़ा सा विकृति करेंगे तो थोड़ा सा प्रतिबल, सॉरी, थोड़ा सा अगर आप प्रतिबल लगाते हैं, थोड़ा सा अगर आपने बल लगाया तो थोड़ी सी विकृति उसमें देखने को मिलेगी। थोड़ा और बल को बढ़ाएंगे थोड़ी सी और विकृति होगी, लेकिन थोड़ा और बढ़ाने के बाद और विकृति होगी, और इसके बाद में थोड़ा और प्रतिबल को बढ़ाएंगे तो विकृति इतनी हो जाएगी, है ना, कि वो भैया अब आप कितना भी बल लगाते रहिए इसके अंदर में, अब इधर विकृति के रूप में आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलने वाला, मतलब बहुत ज्यादा विकृत हो गई, है ना। यानी विकृति कहां पहुंच गई, विकृति तुरंत इन्फाइनाइट पहुंच गई। थोड़े से बल के लिए थोड़ी सी विकृति समझ में आती है, आपने कम बल लगाया कम शेप में चेंज होगा, थोड़ा ज्यादा बल लगाया थोड़ा ज्यादा शेप में चेंज होगा। आपने इतना ज्यादा बल लगा दिया तो उसके शेप में कितना चेंज हो गया भाई, तो ये ये शेप में चेंज हो गया, इन्फाइनाइट हो गया, अब इधर कुछ भी नहीं मिलने वाला। तो ऐसे ऐसे पदार्थ को हम इलास्टोमर्स कहते हैं। इसमें तो नहीं था ना, इसमें तो एक लिमिट थी ए, जहां तक जाते थे इलास्टिक लिमिट थी, है ना। इसके बियॉन्ड अगर हम जाते थे तब जाकर के मुझे कुछ देखने को मिलता था कि भैया ये अपना बिहेवियरलिज्म चेंज कर रहा है। यहां तो इसके बाद ही कहां चलेगी, इन्फाइनाइट पे चलेगी। तो ऐसे को ही कहते हैं हम क्या, इलास्टोमर्स। मतलब प्रत्यास्थलक ऐसे पदार्थों को कहते हैं जो मूल लंबाई से कई गुना तक जाके खिंच जाते हैं। ये बेसिकली पॉलीमर्स होते हैं, जो केमिस्ट्री के अंदर में आप पॉलीमर्स पढ़ते हैं, लंबी चेन रिएक्शंस पढ़ते हैं कि भैया आप लंबे लंबे तार उसके खींच सकते हैं, तो ऐसी चीजें इसमें देखने को मिल जाती है। मतलब ऐसे पदार्थ जो मूल लंबाई से कई गुना तक खींचे जा सकते हैं। जैसे यंग मॉड्यूलस में हम लोगों ने जो पढ़ा था, यंग मॉड्यूलस में क्या पढ़ा था भाई, तो यंग मॉड्यूलस में पढ़ा है कि एफ अपॉन में A del L upon L, तो मतलब यही होता है। तो यंग मॉड्यूलस क्या कहते हैं कि अगर डेल एल की लंबाई एल के बराबर हो जाए और ए अगर वन हो तो गामा किसके बराबर हो जाएगा, लगाए गए बल के। तो यहां पर डेल एल एल के बराबर हो जाएगा, इसका मतलब क्या होगा, कुल लंबाई अगर इसमें अगर आप कहते हैं तो पहले एल था बाद में डेल एल था, इन दोनों को अगर आप जोड़ देंगे तो ये कितना होगा, एल प्लस एल मतलब ट्वाइस ऑफ एल। तो भैया यंग मॉड्यूलस का स्टैंडर्डली डेफिनेशन ये था कि इतना बल आपको लगाना है कि उसकी लंबाई को दोगुना कर दें। और हमने वहां पर समझा था, हमने कहा था कि भैया ऐसा कोई मटेरियल नहीं होता, ऐसा कोई पदार्थ नहीं है जिसको आप है ना फोर्स लगा के डबल कर दो, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, थ्योरेटिकल है। लेकिन वो सिर्फ एलिमेंट्स में बात हो रही थी। कुछ ऐसे पदार्थों को हम बना भी सकते हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं कि भैया ये ये फुलफिल करेगी। मैं तो टू एल की बात कर रहा हूं, यहां पर तो कह रहे हैं कई गुना तक खींच करके लंबा किया जा सकता है, टू एल ही नहीं three L four L times तक भी किया जा सकता है। हाँ, वो नो डाउट एलिमेंट्स में हमें देखने को थोड़े से कम मिलते हैं, ठीक है। तो मतलब क्या है भाई कि प्रत्यास्थलक ऐसे पदार्थों को कहते हैं जो मूल लंबाई से कई गुना तक खींचे जा सकते हैं। इन पदार्थों में उत्पन्न विकृति प्रतिबल की तुलना में अत्यधिक होती है।
विकृति देख रहे हैं, ये देखिए ना, ये प्रतिबल थोड़ा सा और विकृति तो अनंत पे चली गई, विकृति बहुत सारा है ना। इसका कोई सुस्पष्ट प्लास्टिक क्षेत्र भी नहीं होता, कोई ऐसा भी नहीं है कि इसका है ना एक फिक्स कोई प्लास्टिक क्षेत्र है, नहीं, कोई प्लास्टिक रीजन सुस्पष्ट मतलब इसको फिक्स प्लास्टिक रीजन नहीं है कि भाई इतना सा प्लास्टिक रीजन है इसके पास, ठीक है। इन पदार्थों की प्रत्यास्था सीमा और त्रोटन बिंदु अधिक निकट होते हैं, मतलब इनके प्रत्यास्था सीमा और त्रोटन बिंदु ये दोनों क्या होते हैं, अधिक निकट होते हैं। जैसे रबर, महाधमनी के प्रत्यास्थ ऊतक आदि प्रत्यास्था के उदाहरण हैं। अब रबर कब से हमारे दिमाग में एक अलग से बनाया जा रहा था फॉर्मेशन कि भैया इतनी देर से डिस्कशन हो रही है प्रत्यास्था की, elasticity की, और हमने elasticity का मतलब तो वही रबर वाली ही बात है समझी, वो आ ही नहीं रहा। तो ये लीजिए आ गया ना। रबर में क्या होता है, थोड़ा सा प्रतिबल भी लग, थोड़ा सा बल लगाते हैं तो उसमें आप देखते हैं विकृति ज्यादा हो जाती है। तभी आपको जैसे इलास्टिक की बात सुनाई देती है दिमाग में तुरंत रबर चलता है। और हमने जब पहले दिन जैसे इस टॉपिक को इनिशिएट किया था तभी डिस्कस कर लिया था कि रबर से ज्यादा प्रत्यास्थ कौन होता है भाई, तो रबर से ज्यादा अगर आप बात करेंगे प्रत्यास्था की तो भैया आपको स्टील होता है, है ना, उसमें ज्यादा प्रतिबल वो अप्लाई कर सकते हैं, रबर पे उतनी नहीं, रबर तुरंत ही टूट जाता है। मतलब इसमें क्या समझ में आ रहा है कि जैसे ब्रिटल में हमने कह दिया था कि बीडी एकदम पास में हो गया, यानी प्लास्टिक क्षेत्र का कोई पता ही नहीं। इसमें क्या हो रहा है कि इसका प्लास्टिक क्षेत्र जो है, है ना, देखिए इन पदार्थों की प्रत्यास्था की सीमा और त्रोटन बिंदु अत्यधिक निकट होते हैं। मतलब जो प्लास्टिक रेंज तो होना ही समझ में ही नहीं आ रही है, प्रत्यास्था चली गई कहां पे, यानी ये जो पॉइंट था कहां गया, ये देखिए, ये जो ये जो पॉइंट था ये बीडी छोड़िए, अब कहां पहुंच गए, अब हम सीधे ये प्लास्टिक रीजन खत्म, ये ए और डी एक दूसरे के इतने नजदीक होते हैं, मतलब इसकी आप ऐसा भी कह सकते हैं ए और डी नजदीक होने का मतलब ये भी आप कह सकते हैं कि ये जो होते हैं ये बहुत ज्यादा देर तक आपके द्वारा लगाए गए बल का विरोध करके और प्रत्यास्था सीमा के अंदर ही रहते हैं और उसके बाद टूट जाएंगे। रबर भैया एक लिमिट तक खींचेगा फिर उसके बाद टूट जाता है। तो इसलिए कहते हैं भैया प्रत्यास्था सीमा और त्रोटन बिंदु अत्यधिक निकट होते हैं, जैसे रबर, महाधमनी के प्रत्यास्थ ऊतक आदि, ये सब प्रत्यास्थलक के उदाहरण हैं। इन्हीं को हम कहते हैं क्या, इलास्टोमर्स। क्या कहते हैं इनको, इनको हम कहते हैं इलास्टोमर्स। ठीक है, चलिए तो भैया अब एक काम कर लिया जाए, इस सेशन को यहीं पर कर लिया जाए समाप्त, क्योंकि हमें जो डिस्कस करना था stress strain curve, हमने उसके डिस्कशन कर ली, हमने समझ लिया कौन से रीजन से क्या-क्या चीजें आइडेंटिफाई करनी है और किस रीजन में क्या होता है, है ना। क्योंकि यहां पर जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं वो ऐसे ही पूछे जाते हैं कि भैया किसमें प्लास्टिक रीजन ज्यादा होता है, किसमें कम होता है, क्या होता है, उसके आधार पर हमने तीन तरीके के मटेरियल को भी हमने कैटेगराइज कर लिया।
तो जैसे कि magnet brains हमेशा हमेशा से कनेक्टेड है भाई आपके साथ में और कमिटेड है एक हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए। ये सारे ही कोर्स कंटेंट हम लेकर के आते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट एंड ये पूरे कोर्स कंटेंट आते हैं एनसीईआरटी बेस्ड। मतलब आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, आपको घबराने परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आप सीबीएसई से भी हैं तो भी नहीं परेशान होना, क्योंकि सभी स्टेट बोर्ड में भी अब एनसीईआरटी को फॉलो की जाती है और ये पूरा कोर्स कंटेंट एनसीईआरटी बेस्ड है। मतलब अगर आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन लाइक जेई, नीट या फिर आप सीयूईटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तब भी ये पूरे कोर्स आपके लिए भी एप्लीकेबल है। साथ ही साथ अगर आप और इंप्रोवाइजेशन और इंप्रूवमेंट चाहते हैं तो सिंपली वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को फॉलो कीजिए एंड चेकआउट कर सकते हैं अपने लिए बुक्स एंड ई बुक्स जो कि एक्सक्लूसिवली magnet brains की टीम द्वारा आपके लिए डिजाइन की गई है एंड अब तो अब वो हिंदी मीडियम में भी अवेलेबल है। तो जिस तरीके से आप कनेक्टेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे, इसी तरीके से हमसे जुड़ सकते हैं हमारे social media platform that is Facebook, Instagram, Twitter, Telegram पर भी, जहां कोई सजेशंस, कोई सुझाव हो वो हम तक पहुंचा सकते हैं एंड हमारी तरफ से कोई नई इंफॉर्मेशन आती है वो फटाफट आप तक पहुंच सकती है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे, क्योंकि उन्हें भी तो बताना है कि magnet brains हिंदी लेकर के आते हैं क्वालिटी एजुकेशन एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं अपने अगले सेशन में कुछ और धमाकेदार टॉपिक्स के साथ। तब तक अपना और अपने आसपास सबका बहुत सारा ख्याल रखिए। Thanks for watching.